हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और दोस्तों हम पढ़ रहे थे आ, पेपर जो था 2016-17 का, तो उसका हमने कितना पढ़ लिया था, उसका हमने 20 क्वेश्चन पढ़ लिया था, ठीक है ना। तो आज हम पढ़ेंगे क्वेश्चन ट्वेंटी वन से, ठीक है। तो ये साइंस olympiad फाउंडेशन यहाँ से शुरू होता है वीडियो और ये लेवल टू का वीडियो है, पार्ट टू आज हम पढ़ेंगे इस पेपर का, ठीक है ना, 2016-17 का। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आते हैं अपने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे, क्योंकि ट्वेंटी वन तक हमने पढ़ लिया था, ठीक है। चलिए तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लग रही है, आपको वीडियो देखने में मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, आप लोग कमेंट में लिख के बताइएगा, ठीक है ना। चलिए तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू से शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आपका क्या है, what fraction to given rectangle unshaded. Unshaded का मतलब क्या होता है कि जो यहाँ पे कलर नहीं है। तो हम फ्रैक्शन कैसे लिखते हैं दोस्तों, सबसे पहले हम टोटल पार्ट लिखते हैं। तो टोटल पार्ट यहाँ पे कितना है, one two three four five six, तो सिक्स लिख लेंगे। और यहाँ पे अनशेडेड यानी कि कितना पार्ट यहाँ पे शेडेड नहीं है, तो ये one two three four five, तो ये हो जाएगा फाइव बाई सिक्स, मतलब कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका फ्रैक्शन हो जाएगा five by six, option number D. Question number twenty three आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री क्या कह रहा है कि the given clock represent in the morning. देखिए सुबह का टाइम हो रहा है और दो घंटे पहले क्या टाइम होगा, तो देखिए दो घंटे पहले क्या होगा, आप ये घंटे वाली जो यहाँ पे निडल है इसको आप सेवन पे लाएंगे, बस दो घंटा हो जाएगा पीछे, तो ये बजेगा सात बज के पाँच मिनट, यानी कि सेवन फाइव ए एम, ठीक है। चलिए ये इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, लिखा है Mrs Kapoor bought ten dozen of eggs, she used to five dozen egg for bake some cookie, she used another five egg to make omelette. देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जो मिसेस कपूर हैं वो दस दर्जन क्या लेती हैं, एक दर्जन में देखिए बारह चीज़ें होती हैं, ठीक है ना, वन डज़न में बारह आइटम्स, बारह आर्टिकल्स होते हैं। तो यहाँ पे इस वीडियो इसको कैसे करेंगे, देखिए दस दर्जन आपके पास क्या थे, एग थे, ठीक है, उसमें से पाँच दर्जन आपने क्या किया, ठीक है, कुकी में यूज़ कर लिया, तो बचे कितने, पाँच दर्जन। अब देखिए एक दर्जन में, एक डज़न में आपका कितना होता है, ट्वेल्व आर्टिकल्स होते हैं, तो फाइव दर्जन में कितने होंगे, तो फाइव ट्वेल्व फाइव का कितना होता है, सिक्सटी, यानी कि सिक्सटी एक्स अभी बचे हुए हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन और कह रहा है कि पाँच एक उनमें से और निकाल के वो क्या करती हैं, ऑमलेट बना लेती हैं, तो पाँच एक और निकाल लीजिए, तो सिक्सटी में से फाइव माइनस करेंगे तो आपके पास क्या बचेगा, फिफ्टी फाइव एक्स, ठीक है ना। चलिए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी फिफ्टी फाइव। चलिए यहाँ पे आते हैं दोस्तों, यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखिए नाइन नाइन जीरो इसमें प्लस कर रहे हैं हम, तो इसी संख्या में हम प्लस कर रहे हैं तो कितना नाइन नाइन जीरो, तो हम क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू निकालने के नाइन नाइन जीरो जो आपका लिखा हुआ है इसमें से क्या माइनस कर देंगे, टू फिफ्टी। तो जैसे ही आप टू फिफ्टी माइनस करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा ज़ीरो सेवन सेवन, सॉरी यहाँ पे नाइन माइनस फाइव कितना होगा, फोर, और यहाँ पे सेवन। तो देखिए सेवन फोर ज़ीरो कहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है एक्स की जगह पे, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि देखिए सेवन फोर्टी कहीं और एक्स की जगह पे नहीं लिखा हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो ये भी कर लेते हैं। अब नाइन नाइन ज़ीरो है, नाइन नाइन ज़ीरो में से हम ऐसा क्या माइनस कर दें, ठीक है ना, कि थ्री थ्री ज़ीरो आ जाए, ठीक है ना, यही हमें करना है। तो हम क्या करेंगे, तो नाइन नाइन ज़ीरो में से ये जो ऑप्शन नंबर बी लिखा है इसको हम चेक कर लेते हैं, सिक्स सिक्स ज़ीरो को माइनस कर लेते हैं यहाँ पे कि ये थ्री थ्री ज़ीरो आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो आ रहा है, ठीक है। तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पे। Two fifty six photographs are kept in album, the album available in the shop of the sixteen photography. देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसी, अ, जो फोटोग्राफ एल्बम दुकान वाला है उसके पास कितने फ़ोटो हैं, टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स। और उसने किया क्या, उसने जो एल्बम बनाया हर एल्बम में सिक्सटीन सिक्सटीन फ़ोटो रख दिया। तो क्वेश्चन कह रहा है कि how many albums you should buy, यानी कि आपको कितने फो-, अब एल्बम खरीदनी पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे, सिक्सटीन से इसको बाई डिवाइड कर लेते हो, सिक्सटीन वन जाओ सिक्सटीन, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे आएगा, अ, फिफ्टीन माइनस सिक्स कितना आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पे आ जाएगा आपका नाइन, ठीक। और यहाँ पे वन माइनस कुछ बचेगा ही नहीं, तो यहाँ आएगा सिक्स, और सिक्सटीन सिक्स का कितना होता है नाइन्टी सिक्स, ठीक है। तो आपको कितने एल्बम्स खरीदने पड़ेंगे, आपको सिक्सटीन एल्बम खरीदने पड़ेंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C. Twenty seven number, twenty seven number question ये है कि seven litre four fifty M L of water को कैसे हम मिलीलीटर में लिखें। तो देखिए दोस्तों मैं इसको सिंपल बता दे रहा हूँ, अगर ऐसा आता है तो आप ऐसे डायरेक्ट भी लिख सकते हैं सात हज़ार चार सौ पचास, ठीक ठीक है, लेकिन मैं इसको करके बता दे रहा हूँ। हम लिखेंगे एक लीटर में क्या होता है वन थाउजेंड मिलीलीटर, ठीक है। तो सेवन लीटर में कितना होगा दोस्तों, तो seven into one thousand millilitre, और इसके साथ में क्या मिलीलीटर में है four fifty, four fifty M L, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा seven thousand millilitre plus four fifty M L, तो ये कितना आ जाएगा ऐड करने पे seven four five zero M L, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे वीडियो ख़त्म होता है और मिलते हैं, सॉरी <laughs> ये इसका आंसर होगा सात हज़ार चार सौ पचास, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे। क्या लिखा हुआ है, Sam bought one K G of tea in a plastic jar. तो सैम जो लड़का है वो एक किलो का क्या खरीदता है, टी यानी कि चाय पत्ती खरीदता है। The jar is filled to the brim and could not contain any more tea, यानी कि वो एकदम पूरे उसके, अ, मुंह तक भरा हुआ है, ठीक है ना। तो इसमें अब हम रख नहीं सकते। तो इसका आंसर दोस्तों क्या बनेगा, क्वेश्चन ये पूछ रहा है, ठीक है ना। तो आइए इस क्वेश्चन को करते हैं।
देखिए यहाँ पे जो कैपेसिटी ऑफ जार है टेन हेक्टोग्राम, तो हेक्टो का मतलब होता है हंड्रेड, तो यहाँ पे हम हंड्रेड की मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कितना आएगा, वन थाउजेंड ग्राम। देखिए वन के जी का मतलब ही होता है, वन के जी में आपका होता है वन थाउजेंड ग्राम, ठीक है। तो हम सबको चेक कर लेंगे, तो पहला ठीक है, दूसरा भी वन थाउजेंड ग्राम लिखा है, मतलब एक किलो। यहाँ पे मिलीग्राम लिखा है, मिलीग्राम अगर लिखा हुआ है तो इसको हमें ग्राम में चेंज करने के लिए वन थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा। तो वन थाउजेंड से जब डिवाइड करेंगे दोस्तों तो तीन जीरो कट जाएगा और आपका कितना आएगा, सिर्फ और सिर्फ वन थाउजेंड ग्राम। तो यहाँ पे तीनों के तीनों ऑप्शन सही दे रखे हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, all of these. चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। क्वेश्चन ये कह रहा है कि आपको फिगर देखना है, इसके हिसाब से हमें आंसर करना है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, फिगर ए। फिगर ए आप देख रहे हैं कि ये रेक्टेंगल के जैसा है, तो ये कौन सा फिगर है, रेक्टेंगल के जैसा है, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी रेक्टेंगल। अगला है thirty number, the total length of bigger figure B. तो बी की टोटल लेंथ क्या है, हम ऐड कर लेंगे, सिक्स प्लस सिक्स कितना होता है ट्वेल्व, ट्वेल्व और थ्री कितना होता है फिफ्टीन, ठीक है ना। तो टोटल लेंथ इस फिगर की कितनी है, यह है फिफ्टीन। और ये कौन सा फिगर है, ये है दोस्तों ट्रायंगल। ऐसी ऐसी साइड जिसके पास तीन साइडें होती है उसे हम ट्रायंगल कहते हैं, ठीक है ना। ट्राई का मतलब ही होता है थ्री। चलिए आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे। अचीवर सेक्शन के क्वेश्चन होते हैं जो टू मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं, यहाँ पे आते हैं। अब यहाँ पे थर्टी वन नंबर क्वेश्चन कैसे करेंगे, एक एक क्वेश्चन को देखना शुरू करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हमें क्या चेक करना है कि ऐसे नंबर जिनका जो सम है वो सेवनटीन आना चाहिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये भी सेवनटीन आएगा और सिक्स फोर टेन टेन और ये भी सेवनटीन आएगा, ठीक है, ये भी सेवनटीन आएगा, ये भी सेवनटीन आएगा, ठीक है। तो पहली चीज़ तो हमने सबकी चेक कर ली, यानी कि सभी नंबर का जो सम है वो कितना है, सेवनटीन है। देखिए कैसे, छः चार दस, दस दो बारह, बारह पाँच सत्रह, ठीक है, सत्रह आ गया। तो सभी की जो सम कर रहे हैं तो इनका सम कितना आना, सेवनटीन आया, बिल्कुल ठीक है। चलिए अब यहाँ दूसरे नंबर को आते हैं चेक करने। The sum of digit at the tens and hundred place is the digit at the thousand place, ठीक है ना। टेंस और हंड्रेड प्लेस के नंबर को हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे तो हमें थाउजेंड प्लेस का नंबर मिल जाएगा, ठीक है। तो देखिए टेंस और हंड्रेड, तो टेंस हंड्रेड मतलब ये दोनों बीच के नंबर, तो छः दो आठ, आठ यहाँ पे आ रहा है थाउजेंड प्लेस पे, नहीं आ रहा है, यहाँ पे फोर आ रहा है, तो ये गलत हो गया, ये ऑप्शन ही गलत हो गया है, मतलब कि अब ए को हम चेक ही नहीं करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं बी नंबर पे। बी नंबर पे कहा था टेंस, तो टेंस और हंड्रेड प्लेस ये दोनों बीच में है, ठीक है ना। देखिए वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, तो क्वेश्चन ये बोला था कि टेंस और हंड्रेड प्लेस, तो टेंस और हंड्रेड प्लेस फोर और टू है, फोर टू कितना होता है सिक्स, ठीक है, सिक्स आ रहा है तो ठीक, अभी तो ये सेकंड ऑप्शन पे ये सही है, ठीक है। चलिए इसको भी देख लेते हैं, फोर टू सिक्स, तो ये भी ठीक है, तो ये दोनों ऑप्शन हमें क्या लग रहे हैं, सही सही लग रहे हैं। और यहाँ पे देखिए फोर टू सिक्स, यहाँ पे फाइव आ रहा है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। अब इन्हीं दोनों ऑप्शन में से कोई ना कोई सही आंसर है। चलिए अब देख लेते हैं, अब यहाँ पे आते हैं, लिखा, अब यहाँ पे देखिए आप डायरेक्ट इसको कर भी सकते हैं, the digit at the hundred place is two, hundred place पे कहाँ, हंड्रेड प्लेस ये है, हंड्रेड प्लेस पे टू है, तो यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हम सारी चीज़ें कर लेते हैं इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है the digit at the ones place is the one less than the digit of thousand place. तो देखिए वंस प्लेस पे जो नंबर है यहाँ पे है फाइव और थाउजेंड प्लेस पे है सिक्स। तो क्वेश्चन ये बोला है कि जो वंस प्लेस पे नंबर है वो थाउजेंड प्लेस से एक कम होना चाहिए, तो एक कम होगा यानी कि सिक्स में से एक कम होगा तो कितना होगा फाइव, ठीक है, समझ में आ गया। उसके बाद क्वेश्चन ये लिखा है कि जो नंबर टेंस प्लेस पे लिखा है तो टेंस प्लेस पे नंबर यहाँ पे क्या लिखा हुआ फोर लिखा हुआ है और हंड्रेड प्लेस पे यहाँ पे टू लिखा हुआ है। तो क्वेश्चन ये बोला है कि इसका दो गुना है, तो ठीक है, टू का टू दो गुना कितना होता है चार, तो बिल्कुल यही ऑप्शन सटीक बैठ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है ना। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे।
तो दोस्तों हम पहुंच गए हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू क्या है, देखिए कह रहा है कि study the map and given the following. अब क्वेश्चन हमें ये बताना है कि जो त्रिस्का लड़की है, ठीक है ना, ये लाइब्रेरी जाना चाहती है, मतलब लाइब्रेरी ऐसे, तो लाइब्रेरी ये दो तरीके से जा सकती है, ऐसे जा सकती है और साथ ही सिनेमा हॉल होके फिर ऐसे जा सकती है। तो क्वेश्चन ये कहा है कि आ, सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, तो शॉर्टेस्ट यानी कि सबसे छोटा रास्ता कौन सा होगा, तो आप देख रहे हैं कि ये यहाँ से डायरेक्ट रास्ता है, ठीक है ना, यही सबसे छोटा रास्ता होगा। तो हमें यहाँ पे ये बताना है कि जो छोटा रास्ता है वो बड़े वाले रास्ते से, मतलब इस वाले रास्ते से कितना छोटा है, ठीक है ना, तो ये हमें बताना है। तो आइए हम शुरू कर लेते हैं। देखिए जब ये त्रिस्का यहाँ से सिनेमा हॉल और फिर सिनेमा हॉल से लाइब्रेरी जाएगी तो इनका जो टोटल डिस्टेंस है वो कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ पे होगा फोर और यहाँ होगा थर्टी फाइव, ये आपका किलोमीटर और ये आपका मीटर, ठीक है। उसके बाद ये होगा थ्री और ये हो जाएगा नाइन थ्री नाइन, ठीक, इसे हम ऐड करेंगे दोस्तों तो ये कितना आएगा फोर सेवन नाइन सेवन, तो कितना आ गया seven kilometre nine hundred seventy four metre, ठीक। अब ये वाले रास्ते को ऐड कर लेते हैं। अब इस वाले रास्ते को जब हम ऐड करेंगे तो लिखेंगे किलोमीटर और मीटर, ठीक। तो यहाँ पे कितना है एक किलोमीटर और दो सौ दस मीटर, ठीक, और यहाँ पे क्या है एक kilometre forty seven metre, add करेंगे सेवन फाइव टू टू, ठीक है। अब ये इससे कितना कम है ये हमें बताना है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे किलोमीटर मीटर, ठीक है ना, यहाँ पे लिखेंगे सेवन नाइन सेवन फोर और यहाँ पे लिखेंगे टू टू फाइव सेवन, ठीक है ना। अब इसको माइनस करेंगे हम, कितना माइनस है, तो फोर्टीन में से सेवन माइनस होगा सेवन, और यहाँ पे अगर सिक्स में से फाइव जाएगा वन, नाइन में से टू जाएगा कितना बचेगा सेवन, और यहाँ पे सेवन में से फाइव, तो कितना कम है रास्ता पाँच किलोमीटर सेवन वन सेवन, ठीक है।
तो इसका आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। देख लीजिए ऑप्शन नंबर बी बन रहा है, ठीक है। तो ये रास्ता कैसे जाएगा, हाउस, स्कूल और लाइब्रेरी से, ठीक है। तो मुझे लगता है आपको ये पूरा समझ में आ गया होगा। आते हैं और इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे आते हैं। थर्टी थ्री पे आते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या संची है जो ये आर्टिकल्स के दाम दे रखे हैं यहाँ पे। तो करना क्या है इसमें कि जो संची है वो क्या क्या खरीदती है, पेंसिल खरीदती है, ठीक है ना। देखिए एक फ़ाइल खरीदती है, वो लिखा है फाइल, पेंसिल और नोटबुक, फाइल, पेंसिल और नोटबुक, ये तीन चीज़ ये खरीदती है। कौन, ये संची लड़की, ठीक है, सन की नहीं है, संची है, ठीक है ना। तो हम ऐड कर लेंगे इसको, क्या क्या ऐड करेंगे, फिफ्टी, ठीक है, फिफ्टीन और वन ज़ीरो फाइव, तो इसे हम ऐड करेंगे, five five ten, one carry, five एक सिक्स और एक सेवन और यहाँ पे वन, तो एक सौ सत्तर रुपये इसने खर्च कर दिए। अब ये जो कैशियर है, दुकान वाला है, इसको कितने रुपए देती है ये, टू थाउजेंड। तो टू थाउजेंड रुपये जब ये देगी तो कितना खर्चा किया, वन सेवेंटी, ठीक है। तो इसको माइनस कर लेंगे, कितना पैसा वो उसको रिसीव होगा, तो ज़ीरो, यहाँ पे टेन में से थ्री, टेन, यहाँ पे यहाँ से कैरी लेंगे, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा टेन, टेन यहाँ पे नाइन हो जाएगा और यहाँ पे टेन हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा वन, ठीक है। तो टेन में से सेवन जाएगा, बचेगा थ्री, यहाँ पे नाइन में से वन जाएगा, बचेगा एट, और यहाँ पे वन है तो वन, तो वन एट थ्री जीरो, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं थर्टी फोर पे। थर्टी फोर क्या है, देखिए थर्टी फोर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है कि समक्ष पार्ट टाइम लेक्चरर है और वो एक घंटे के दो सौ पच्चीस रुपये उसे मिलते हैं, ठीक है। The given table shows the number of hours he teaches in a week, how much does Samaksh earn in a week, ठीक है ना। तो वो एक वीक में कितना पैसा कमाता है, ठीक है, ये आपसे पूछा गया है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, हम सभी को आ, वीक का मतलब क्या होता है, पूरे सप्ताह इतना ही होगा, मंडे ट्यूसडे, तो इन्हें हम ऐड कर लेंगे, three two five, five three eight, eight four twelve, twelve two fourteen, fourteen और फाइव कितना हो गया, नाइनटीन, नाइनटीन हो गया। और नाइनटीन घंटे ये काम करता है पूरे सप्ताह में, तो कितना पैसा कमाएगा, एक घंटे में दो सौ पच्चीस रुपये कमाता है, तो उन्नीस घंटे में कितना कमाएगा, दो सौ पच्चीस से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका आंसर आएगा four thousand two hundred seventy five rupees. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए आगे आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, आज का लास्ट क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे एक के जी, देखिए ये पंद्रह और तीन कितना हो गया, अट्ठारह सौ ग्राम, ठीक है ना। ये कितना हो गया, अट्ठारह सौ ग्राम, यानी कि eight hundred gram, eighteen hundred gram, ठीक है। तो वन के जी यहाँ पे कितना है, तो वन के जी मतलब वन थाउजेंड ग्राम, तो यहाँ पे कितना कम पड़ रहा है, एट हंड्रेड, कितना पड़ रहा है, एट हंड्रेड, तो एट हंड्रेड में ऐड कर देंगे तो देखिए अट्ठा एटीन हंड्रेड इधर हो जाएगा, इक्वल टू एटीन हंड्रेड इधर हो जाएगा। तो पहला क्या बनेगा, यहाँ पे हम लिखना शुरू करते हैं आठ सौ, ठीक है ना, पहला आठ सौ यानी कि पी की वैल्यू जो है वो आठ सौ हो गई। बी पे आते हैं, बी क्या है सिक्स हंड्रेड टू हंड्रेड, तो यहाँ पे क्यू कितना होगा फोर हंड्रेड अगर मैं लिख दूंगा तो four hundred two hundred six hundred और सिक्स हंड्रेड के बराबर हो जाएगा। यहाँ पे आते हैं वन के जी टू हंड्रेड, यानी कि टोटल यहाँ पे कितना हो गया बारह सौ, ठीक है, बारह सौ ग्राम, और यहाँ पे नौ सौ ग्राम है, ठीक है, तो नौ सौ ग्राम में कितना ऐड कर दें कि बारह सौ हो जाए, तो थ्री हंड्रेड ऐड कर देंगे, तीन सौ ग्राम बारह सौ हो जाएगा। तो आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्यू की वैल्यू आपकी कितनी हो गई चार सौ, आर की वैल्यू कितनी हो गई थ्री हंड्रेड, ठीक है। अब एस की वैल्यू देखिए टू के जी, टू के जी का मतलब कितना हो गया टू थाउजेंड ग्राम, टू थाउजेंड ग्राम, और यहाँ पे है बारह सौ ग्राम, बारह सौ ग्राम में कितना ऐड कर देंगे एट हंड्रेड ग्राम यूज़ कर देंगे तो कितना हो जाएगा टू थाउजेंड ग्राम। तो यहाँ पे हम लिखेंगे S equal to eight hundred gram, ठीक है ना। तो ऑप्शन क्या बन रहा है आठ सौ, चार सौ, तीन सौ, आठ सौ, आठ सौ, चार सौ, तीन सौ, आठ सौ, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। चलिए तो दोस्त यहाँ पे वीडियो ख़त्म होता है। वीडियो आपको कैसा लगा आप ये बताइए, और अगर आप मुझे पे करना चाहते हैं कुछ पैसे तो आप इस नंबर पे गूगल पे कर सकते हैं, बाकी आपकी मर्ज़ी है। मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।